नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। bihar में लोकसभा चुनाव को लेकर के जदयू ने आज अपने 16 प्रत्याशियों के नामों की घोषणा कर दी है। एनडीए में घटक दल के रूप में शामिल जदयू के पास इस बार bihar में 16 सीटें दी गई हैं। तो अपने तमाम सीटों पर जदयू ने आज उम्मीदवारों के नाम की घोषणा की और इसमें आपको यह बताएं कि 16 जहां पे आज इस बार जदयू चुनाव लड़ रही है, इसमें जदयू ने अपने 12 सांसदों को फिर से मौका दिया है, यानी कि जदयू के 12 सांसद एक बार फिर से चुनाव मैदान में होंगे। वहीं जदयू ने अपने कुछ पुराने सांसदों का टिकट भी काट दिया है। जैसे अगर हम बात करें सीवान की, सीतामढ़ी की सीट है, तो इन दोनों सीटों पर अपने मौजूदा सांसदों का टिकट काट करके और नए उम्मीदवार वहां दिए गए हैं। साथ ही साथ जदयू के खाते में कुछ ऐसी सीटें जो पिछली बार भारतीय जनता पार्टी के खाते में थी, वे सीटें भी आई हैं। तो इस बार जदयू ने वहां भी एक बड़ा दाव खेला है। तो हम पहले आपको बता दें कि इस बार के चुनाव में जदयू की ओर से जो आज सूची जारी की गई है उसमें कहां से कौन-कौन उम्मीदवार हैं। तो इस बार जदयू की ओर से वाल्मीकि नगर से सुनील कुमार को उम्मीदवार बनाया गया है। सुनील कुमार पहले भी यहां सांसद थे। इसी तरीके से सीतामढ़ी से देवेश चंद्र ठाकुर उम्मीदवार होंगे। दरअसल देवेश चंद्र ठाकुर मौजूदा समय में bihar विधान परिषद के अध्यक्ष हैं और इन्हें इस बार जदयू ने चुनाव मैदान में उतारा है। झंझारपुर से रामप्रीत मंडल उम्मीदवार होंगे, जबकि सुपौल से दिनेश्वर कामत उम्मीदवार होंगे। किशनगंज सीट से इस बार जदयू की ओर से मास्टर मुजाहिद चुनाव मैदान में जदयू का तीर निशाने पे लगाने के लिए उतरे हैं, तो दूसरी ओर कटिहार में दुलालचंद गोस्वामी के नाम पर nitish kumar ने सहमति जताई है। वहीं पूर्णिया से एक बार फिर से संतोष कुशवाहा पर nitish kumar ने भरोसा जताया है, जबकि मधेपुरा सीट से दिनेश चंद्र यादव उम्मीदवार होंगे। वहीं सीवान में इस बार जदयू ने एक नया प्रत्याशी दिया है, यहाँ विजया लक्ष्मी उम्मीदवार होंगी। गोपालगंज से डॉक्टर आलोक सुमन पर एक बार फिर से nitish kumar ने भरोसा जताया है और यहाँ डॉक्टर आलोक कुमार सुमन जदयू के प्रत्याशी होंगे। भागलपुर से अजय कुमार मंडल को फिर से जदयू ने अपना उम्मीदवार बनाया है। इसी तरीके से बांका से गिरधारी यादव लगातार पांचवीं बार लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए मैदान में होंगे। मुंगेर से ललन सिंह पर फिर से nitish kumar ने भरोसा जताया है, जबकि नालंदा सीट से कौशलेंद्र कुमार इस बार जदयू के प्रत्याशी होंगे। वे इस समय भी नालंदा से सांसद हैं। इसी तरीके से जहानाबाद के मौजूदा सांसद चंद्रेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी पर nitish kumar की पार्टी ने लगातार दूसरी बार भरोसा जताया है और उन्हें चुनाव मैदान में उतारा है। जबकि शिवहर सीट जो कि इस बार जदयू के खाते में आई है, यहाँ जदयू ने लवली आनंद को उम्मीदवार बनाया है। तो जदयू के 16 प्रत्याशी हैं जो इस बार के चुनाव में जदयू के सिंबल पर bihar की 16 अलग-अलग लोकसभा सीटों से चुनाव लड़ रहे हैं। जैसा मैंने आपको बताया कि bihar में जो 40 लोकसभा की सीटें हैं उसमें 16 सीट इस बार जदयू के खाते में आई है, जबकि एनडीए के जो शेष घटक दल हैं उसमें भारतीय जनता पार्टी 17 सीटों पर चुनाव लड़ रही है, जबकि 5 सीटें लोजपा रामविलास के खाते में आई हैं और एक सीट पर जीतन राम मांझी की पार्टी, जबकि एक सीट पर उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी चुनाव मैदान में उतरी है। तो जदयू के ये वो 16 प्रत्याशी हैं जिन 16 प्रत्याशियों के नामों की घोषणा आज जदयू ने एक साझा प्रेस कॉन्फ्रेंस में की है।
और जदयू के तमाम बड़े नेता इस दौरान वहां मौजूद रहे और इन्होंने बताया कि कैसे इस बार किस किस सीट पर कौन-कौन उम्मीदवार चुनाव मैदान में उतरेंगे।